चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने के लिए, चेहरे के सारे मैल को निकाल के चेहरे को साफ करने के लिए दुनिया का सबसे तेज तरीका है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। और एक सिंगल घर ऐसा नहीं होगा जिस घर में ये बेसन ना हो, जिसकी हम घर में कढ़ी बनाते हैं, पकौड़ी बनाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं है कि हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं सुंदरता के लिए। ये जो बेसन है ना, आपके चेहरे के काले दाग धब्बे ख़त्म करता है। किसी भी तरह के आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे हो, jhaiyan हो या सन टैनिंग हो गई है, धूप में बहुत रहते हैं उसकी वजह से काले काले दाग से पड़ जाते हैं। किसी भी तरह का स्किन पे डिसकलरेशन हो, आपके चेहरे की सेम स्किन ना हो के आपके चेहरे पे पैच पड़ रखे हो, डार्कनेस कालापन आ रखा हो, उसको बेसन खत्म करता है। दूसरी चीज, चेहरा अगर सांवला पड़ गया है तो सांवलेपन को बेसन खत्म करता है, चेहरे के तेज को बढ़ाता है, चेहरे पे रौनक लाता है, चेहरे पे कहते हैं ना ग्लो, glowing skin, चेहरे के ग्लो को बढ़ाता है। आपकी स्किन अगर बहुत डल रूखी सूखी सी हो गई है, जो कि पहले आपकी स्किन पे बहुत रौनक थी, ग्लो था, अभी नहीं रहा है, तो बेसन आपके चेहरे के ग्लो को भी वापस लेके आता है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा pimples होते हैं तो आप बेसन का पैक लगा के बना के लगाएंगे तो चेहरे के पिंपल कंट्रोल होता है। और सबसे बड़ी बात, चेहरे को ढीला होने से बचाता है, जो एजिंग साइन चेहरे पे आता है उनको रोकता है। लेकिन हम इसको यूज़ कैसे करें पता ही नहीं है बहुत से लोगों को। अगर पता भी है तो ये वाला तरीका जान लीजिए, बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो आज का वीडियो यही रहेगा, बेसन को हम कैसे इस्तेमाल करें जो कि इस धरती पे हमारे लिए एक अमृत है, उसको हमारे स्किन के लिए स्पेशली, जिसको स्किन पे किस तरह से हम लगाएं कि आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम खत्म होके चेहरा साफ बने, एक सार आपकी स्किन बने। ऐसे ना हो यहाँ से चेहरा गोरा, यहाँ से काला, यहाँ से गोरा, ऐसा बिल्कुल ना हो। पूरे फेस का कलर एक जैसा हो, चेहरे पे ग्लो आए, चेहरे के काले दाग धब्बे खत्म हो, स्किन आपकी कसाव आए, टाइट बने, आपके चेहरे की jhuriyan wrinkles खत्म हो, ठीक है। तो आपने करना क्या है, आपको सबसे पहले तो लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। आपके घर में बहुत इजी से मिल जाएगा। अगर आपको नहीं पता है, फैमिली में नए नए आए हैं आप, मतलब गृहस्थी नई नई स्टार्ट करी है आजकल की लड़कियों ने, तो ये देख लीजिए, ये वाला जी बेसन होता है, ठीक है। अब आपने करना क्या है, मैं आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगी, कोई घुमा फिरा के बड़ी चीज़ नहीं बताऊंगी। आपने सबसे पहले लेना है एक कटोरी खाली बाउल, ठीक है। सबसे पहले जो आपके घर में सबसे सुंदर बाउल हो वो ले लेना। एक्साइटमेंट बहुत ज़रूरी है, वरना आपको लगेगा क्या ही बन गया, <laughs> बन के तैयार होगा। तो, तो सबसे पहले जो आपके घर में अवेलेबल नहीं स्टील की सिंपल सी कटोरी लिया, वो फील नहीं आता, ठीक है। तो सबसे अच्छा आपके बाउल है वो ले लेना, ठीक है। उसके बाद मुझे ये बहुत क्यूट सा लगा, <laughs> मैंने ये लिया है, ठीक है। अब हमने करना क्या है, हमको लेना है इसमें आधा चम्मच के करीब बेसन, जो कि एक बार में हमको लगेगा। जितना मैं बना रही हूँ थोड़ा सा बना लेना, भर के बनाएंगे फिर वो बचेगा, आप उसको स्टोर करेंगे, अगले दिन लगाएंगे, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। फ्रेश चीज़ें खाइए, फ्रेश चीज़ें स्किन पे लगाइए, ठीक है। तो ये हमने ज़रा मरा सा बेसन लिया जितना हमको चाहिए, ठीक है। अब दूसरी चीज़ इसमें मिलानी क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, दो स्टेप होंगे इस रेमेडी के, दोनों ध्यान से देख के सेम अप्लाई कर लेना। स्किन आपकी बोलेगी भाई वाह पटाखा स्किन हो गई है, ठीक है।
तो अगर गर्मियाँ हैं जिस जगह पे, हमारे यहाँ जहाँ मैं रहती हूँ दिल्ली में, यहाँ पे ठंडा मौसम हो रखा है, बिल्कुल कूल वाला, कुल्फी जमने को हो रही है, ठीक है। तो अगर आपके पास जहाँ रहते हैं वहाँ वेदर गर्मी का है, या आप इसको वीडियो को बाद में गर्मी में देखें, तो आपने बेसन के साथ लेना सिर्फ पानी, वाटर, ठीक है। पानी के साथ इसको मिक्स करके पेस्ट बनाना। लेकिन अगर आप इसको अभी सर्दियों में देख रहे हैं, आज फिलहाल ही में देख रहे हैं, या फिर जहाँ रहते हैं वहाँ बहुत ठंड है, ठीक है, तो आपने लेना है कच्चा दूध यानी कि रॉ Milk. ये हमने लिया है यहाँ पे दूध, ठीक है। अगर आपके पास, आपकी स्किन को दूध सूट नहीं करता या आपके पास अभी नहीं है, तो आप इसकी जगह दही भी ले सकते हैं, खट्टा वाला दही, ठीक है। कोई भी चलेगा, पैकेट का, गाय भैंस का, घर का, कोई भी चलेगा, लेकिन दही खट्टा होना चाहिए। अब हमने इसमें दूध कितना डालना है, हमको इसमें दूध डालना है करीब करीब एक चम्मच, जिससे ठीक पेस्ट बन जाए। और ये आपके चेहरे के लिए दुनिया का सबसे तेज लाजवाब फेस पैक है। आपके स्किन के सारे मैल को निकाल देगा। आप इसको सिर्फ चेहरे पे ही नहीं, आप इसको कहीं भी इस्तेमाल कीजिए। गर्मी में हाथ बहुत काले पड़ जाते हैं, आपकी कोई भी स्किन ऐसी है जहाँ से डिस्कलरेशन हो रखा है, आप इसको यूज़ करेंगे। ये अच्छे से हमने कर लेना है मिक्स, क्योंकि मिक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि दोनों चीज़ों के गुण हमारी स्किन को अच्छे से मिल पाए। और इसके बाद आपने क्या लगाना है वो भी मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। तो ये हमारा बेसन और दूध का पेस्ट बनके तैयार हो गया है। सबसे पहले जी आपने चेहरा कर लेना है साफ। मैं चेहरा बिल्कुल अच्छे से धो के बैठी हूँ, कोई फेस पे मेकअप नहीं है, सिर्फ हल्का लिपस्टिक लगाया ताकि चेहरा बीमारों जैसा ना लगे। अब हमने ब्रश के साथ या हाथ से जिस भी तरह से आपको कंफर्टेबल लगे ये पैक लगाना है। इस तरह से पूरे फेस पे अच्छे से सबसे पहले तो लगा लेना है। अब कमेंट ये आएंगे कि दीदी हमको इसको यूज़ कब कब करना है, हफ्ते में कितने दिन करना है। तो देखिए पहले हफ्ते में और सबसे पहले तो आप इसको ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट हैं। और नीचे कमेंट में आके मुझे बताना भी आपके रिजल्ट कैसे रहे, ठीक है, क्योंकि मेरी ये ब्यूटीफुल सी फैमिली को इंतज़ार रहता है नीचे कमेंट्स पढ़ने का। जब तक कमेंट में अच्छी चीज़ें ना पढ़ लेना, उनका <laughs> लगाने का ही मन नहीं करता है। तो देखिए आप पहले हफ्ते तो आप डेली कर लेना, ठीक है। टाइम कोई नहीं है आपको किस टाइम करना है, जिस भी टाइम आपको वक्त पर, जब भी आपको टाइम लगे, आप फ्री हो, आप उस टाइम पे कर सकते हो। सेकेंड वीक में आप एक दिन छोड़ के एक दिन कर लेना, ठीक हुआ। और तीसरे हफ्ते में जो है आप हफ्ते में दो बार ही कर सकते हैं। उसके बाद से आपकी स्किन इतनी साफ तो हो जाएगी कि जब आपको इसका ये फील होगा कि हाँ मेरी स्किन को अभी ज़रूरत है, आपको इसकी हेल्प फील हो कि हाँ अभी स्किन थोड़ी ख़राब हो गई है, तब आपने यूज़ कर लेना है। क्योंकि हमारी स्किन पे अगर हम कुछ दिन तक कुछ भी ना लगाएं तो मैल धूल जम जाता है, ठीक है। तो टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ लगाना बहुत आवश्यक हो जाता है, ठीक है।
फोरहेड पे भी अच्छे से लगा लेना है, क्योंकि अब मैंने बहुत से ऐसे चेहरे देखे हैं, माथा काला पड़ जाता है, नीचे का चेहरा गोरा होता है, ठीक है। तो अभी आपने करना क्या है, सबसे पहले तो पूरे फेस पे इस तरह से आपने पैक लगाना है। उसके बाद से हमको करना है 10 मिनट के लिए अच्छे से मसाज, और उसके बाद एक दूसरी चीज़ भी लगानी है, वो भी मैं आपको अभी बता देती हूँ। तो ये हमारा पैक लग के हो गया है रेडी। अभी हल्का सा पैक हम अपने हाथों में लेंगे और इस तरह से करेंगे मसाज। इससे क्या होगा, बेसन अंदर तक रोम छिद्र में जाके आपकी स्किन को साफ करेगा, डीपली आपकी स्किन साफ होगी, आपके चेहरे पे चमक आएगी, सारा मैल धूल गंदगी डेड स्किन निकलेगा। जब आप इसको कंटिन्यू इस्तेमाल करेंगे आपके चेहरे के काले दाग धब्बे पहले हल्के होंगे, फिर ख़त्म होते चले जाएंगे। देखिए रेमेडी कोई मैजिक तो है नहीं, आपने अभी लगाया जो आपको बहुत jhaiyan पड़ी हुई है वो एकदम से आपने फेस धोया jhaiyan ख़त्म हो गई, ऐसी तो कोई भी दुनिया की रेमेडी, दुनिया की कोई ऐसी क्रीम, कोई भी इवन प्लास्टिक सर्जरी भी ऐसा कोई ट्रीटमेंट नहीं है कि उसी टाइम कोई चीज़ ठीक हो जाए। टाइम तो देखिए लगता है, लेकिन पेशेंस रखना है, विश्वास रखना है, एक्साइटेड रहना है, ताकि आपका करने का मन करे, ठीक है। अब आपने अच्छे से करना है इससे मसाज। ये सर्दियों में आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। सबसे अच्छी बात, आपकी कोई भी स्किन टाइप है, ऑयली, नॉर्मल या फिर ड्राई, आप यूज़ कर सकते हैं। आपकी स्किन बहुत अच्छे से साफ हो जाएगी, बिल्कुल डीप क्लीन, अंदर से अंडे की तरह निखर के आएगी, सारा मैल गंद निकल के। तो आपने इसको इस तरीके से कर लेना है यूज़। अब इस तरह 10 मिनट तक आपने मसाज करके फिर इस पैक को ऐसे ही अपने चेहरे पे लगे हुए छोड़ देना है। और जब आपको 10 मिनट हो जाए, हल्का गीला सूखा ये पैक बचेगा, उसके बाद से आपको नॉर्मल पानी से चेहरा धो लेना है। इसके अलावा अगर आपके चेहरे पे अनचाहे बाल है तो आपने करना क्या है, ये पैक आपको बहुत अच्छे से सुखाना है, आधा घंटा ये कम से कम लेगा। ऐसे करेंगे तो आप फिर आपको उल्टी डायरेक्शन में, जहाँ से आपको जैसे इस तरह से बाल होते हैं तो इस तरीके से आपको इसको छुड़ाना है, रगड़ रगड़ के इस तरह से आपके चेहरे के अनचाहे बाल को भी ख़त्म करेगा। आपके चेहरे पे जो अनचाहे बाल होते हैं ना, उसकी ग्रोथ को ही कम करेगा। आगे आपके बाल पहले हल्के आएंगे, फिर धीरे धीरे आना बंद हो जाएंगे, उसके लिए भी बहुत हेल्प करेगा आपकी। और स्किन को गोरा बनाएगा, सारे मैल डेड स्किन को निकालेगा। मैं क्या ही बोलूँ, आप विश्वास कीजिए और अप्लाई कीजिए और रिजल्ट मेरे साथ कमेंट में शेयर करना। कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है आपके, और सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसको 10 मिनट तक फेस पर रख के वॉश करके फिर आपको इसका आफ्टर रिजल्ट दिखाती हूँ और उसके बाद हमने लगाना क्या है वो भी बता। चेहरा मैंने पानी से धो लिया और फेस पे कैसे रौनक लगी है, एकदम कैसे चेहरा चमक गया है पूरा, आप खुद देख के बताइए। आया है ना बहुत अच्छा निखार। अभी हमने सबसे पहले अपने चेहरे को पोंछ लेना है, उसके बाद से क्या लगाना है वो भी आपको बता देती हूँ। चेहरे को बिना मॉइस्चराइजर के तो छोड़ना ही नहीं है, चेहरे पे हर टाइम कुछ ऐसा लगा के ही रखना है कि आपकी स्किन मॉइस्चर रहे। चाहे आप सुबह में अपना चेहरा वॉश कर रहे हैं, धो रहे हैं उठ के, उसके बाद से उसी टाइम लगा लेना है, वरना स्किन लूज होने लगती है, स्किन ड्राई होने लगती है। हमको क्या करना है, सेकंड स्टेप में पहले लेना है गुलाब जल।
ये एक बहुत अच्छे नेचुरल टोनर का काम करता है। स्किन पे जो भी आया है चमक, ग्लो, सफाई, ये उसको फिक्स रखेगा, दिन भर आपका फेस चमकता रहेगा। तो ये हमने थोड़ा सा गुलाब जल हथ-, अपनी हथेली पे ही ले लेना है, ठीक हुआ। दूसरी चीज़, उफ, ये तो कैमरा ही घूम गया पूरा, नाराज़ हो रहा है क्या मुझसे? <laughs> तो इसके बाद से हमको लेना है एक ये aloe vera gel. आपके पास घर में घर का पौधा है ना, तो आप उसका भी पल्प ले सकते हैं, घर में उसको लगा सकते हैं। बाहर जाएंगे तो वॉश करना पड़ेगा वरना चिपचिपा लगेगा, या फिर मार्केट वाला जेल भी आप ले सकते हैं। अब आप बोलेंगे हमारे पास तो नहीं है, तो नहीं है तो ज़रूर से ले लीजिए। एक aloe vera gel सबके पास होना चाहिए, ठीक है, ताकि आपकी स्किन बहुत अच्छी रहे। aloe vera gel के बहुत से फ़ायदे होते हैं हमारी स्किन पे लगाने के बाद। और अब हमने ये जेल लगाया और अभी करना है आपको अच्छे से मसाज। आप कहते हैं ना दीदी आपकी स्किन glowing skin का राज क्या है, तो मैं home remedies बहुत लगाती हूँ, gharelu nuskhe, और इस तरह से थोड़ा सा ही कुछ लगाते ही देखिए कैसे मेरी स्किन ग्लो करने लगती है, क्योंकि अपनी स्किन को मैं साफ़ रखती हूँ, डेड स्किन नहीं चढ़ने देती हूँ। अभी इतना तो पॉसिबल नहीं है कि बार बार पार्लर में जाके डेड स्किन साफ़ कराओ, इससे अच्छा आप घर में आप फ्री की home remedies लगाए, चेहरा भी साफ़ रहेगा, पैसे भी बचेंगे, वक्त भी बचेगा। और स्किन अगर आपकी साफ़ होती है तो आपने चाहे कुछ भी पहना है आप अच्छे ही लगते हो। आपकी डेड सी स्किन हो रखी है, कपड़े आपने बहुत महंगे पहने हैं, रूखी सी स्किन है, काले दाग धब्बे पड़े हुए हैं, तो आप अच्छे नहीं दिखेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपकी स्किन अच्छी है तो आपको कपड़े भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, स्किन आपकी ऑटोमेटिक बोलेगी कि हाँ कोई चीज़ है। हाइजीन रहना बहुत ज़रूरी है। तो अभी इस तरीके से हमको नीचे से ऊपर पाँच मिनट ये लगा के मसाज करना है, जो कि आपके स्किन को टाइट रखेगा। स्किन के pimples अगर है आपकी स्किन पे उनको ख़त्म करेगा, स्किन के ड्राइनेस को ख़त्म करेगा, प्रॉपर मॉइस्चर देगा। aloe vera gel आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये हमने इस तरह से इस रेमेडी का कर लेना है यूज़। और अगर आपको व्लॉग्स देखना पसंद हो तो मेरा व्लॉग चैनल है Jyoti Mahalwal vlogs, please subscribe कर ले। बड़ा मेरे को क्रेविंग्स हो रही है आजकल व्लॉगिंग की, ठीक है। और इंस्टाग्राम आईडी है Jyoti Mahalwal वन। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा, मेरा प्रेजेंटेशन अच्छा लगा तो वीडियो लाइक ज़रूर करके जाना है, मुझे नाराज़ नहीं करके जाना है, ठीक है। लाइक करना बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। नीचे में आपको सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करें, फिर घंटी बटन आएगा, ऑल पे क्लिक करें, घंटी बटन, ठीक है। आप हमारी फैमिली के मेंबर बन जाएंगे और डेली जो मैं वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी। तो दियो, तो जी ओके, बाय बाय।